पढ़ा होगा बड़ा खुलासा हुआ और दिल्ली पुलीस ने अपनी चार्जशीट में छे खिलाडियों और नौ अन लोगों की गवाही और साक्षियों के आधार पर चार्जशीट में भाजपा सांसद और कुष्टी संके अध्यक्ष ब्रिजभूशन सिंग पर यौन उत् लगाया ही है साथी मुकदमा चलाने और डंदित करने की आवश्यक कारवाई कराने का कोट से आवाहन किया है आपकी जानकारी के लिए यहां पर बताना जरूरी है कि ब्रिजभूशन सिंग भाजपा सांसद पर धारा 506 अपराधिक धमकी 354 महिला की लज्जा और शीलता को भंग करना 354A यौन उत्पिरन, 354D पीछा करना जैसी धाराएं लगाई गई है पुलीस ने अपनी चार्ज़शीट में ब्रिजभूशन सिंग को कोट बुला कर ट्रायल शुरू करने और विटनिसेज जो इसमें मेंशन है उनको बुला कर मुकदमा शुरू करने की पैरवी की है इस चार्ज़शीट के अनुसार 108 लोगों से बात की पुलीस ने जिसमें से 15 लोग जिसमें रेसलर्स है, रेफरी है, कोचेज है ने गवाही दी और उसमें यौन उत्पिरन, दराने धमकाने जैसे संगीन आरोप लगाए लेकिन विडंबना सबसे बड़ी ये है कि दिल्ली पुलीस की चार्ज़शीट, उन्हीं लोगों के बयानों, उन्हीं लोगों की गवाही पे आधारे थे, जिन्हों ने एक्जाक्ली ये सेम आरोप, एक्जाक्ली ये सेम गवाही सरकार द्वारा गठित ओवरसाइट कमिटी के सामने भी लगाई थी, आपकी याद ताजा करने के लिए बता दूँ कि जन्वरी 2023 में सरकार ने छे सदसी ओवरसाइट कमिटी गठित करी थी, जिसकी अध्यक्षता उतकृष्ट मुक्यबाज श्रीमती मेरी कौम ने करी थी, उन्होंने फरवरी के दौरान इन खिलाडियों की और अने लोगों की बात सुनी, जिस बातचीत के दौरान ये गंभीर आरोप लगाए गए, लेकिन अप्रेल 2023 में जब इस ओवरसाइट कमिटी ने स्पोर्ट्स मंत्राले में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करी, रिपोर् नहीं की, और जैसा कि सर्व विदित है, कोई कारवाई ना होने पर, ओवरसाइट समिटी से पूरी तरह से विश्वास हिल जाने पर, खिलाडी, साक्षी मलेक, विनेश पोगट, संगीता पोगट, बजरंग पुनिया जैसे खिलाडी, वापस जंतर मंतर पर आकर, मजबूर हुए कि वो फिर से प्रदर्शन करें, अपनी जायस मंगो को लेकर, और उस दोरान उनको गालियां दी गई, उनके साथ हाथा पाई की गई, उनको सड़कों पे घसीटा गया, उनके सीनों को रौंदा गया, और यहां तक कि जब उन्होंने ठक हार कर अपने मेडल गंगा मे बहाने की बात करी, तो इस सरकार ने अपील नहीं करी कि ऐसा ना किया जाए, पर क्या अब चार्जशीट में संगीर आरोप आने के बाद, साक्षों के अधार पर बनी इस चार्जशीट के बाद भी सरकार मौन रहेगी, क्या अभी भी प्रधान मंतरी कुछ नहीं बोलेंग क्या अभी भी महिला बाल, विकास, मंतरी, स्मृती, इरानी अपना मू तभी खोलेंगी जब राहुल गांधी के खिलाफ विशुगलना रहेगा, क्या खेल मंतरी, अनुराग, गोली, मारो, ठाकुर तभी नारे लगाएंगे, जब दिल्ली में दंगे कराए जाएंगे, इस इस देश के ग्रह मंतरी में, भाजपा के अध्यक्ष में होती, तो संग्रक्षा बेटियों को मिलता, बेटियों के खिलाफ अपराद करने वाले आरोपी को नहीं, लेकिन ये देश भी देख रहा है, और ये देश देख रहा है कि कैसे लगातार, not once, not twice, एक बार नहीं, दो बार नहीं, लगातार भारतिये जनता पाटी, नेताओं, सरकार और प्रधान मंतरी का संग्रक्षा आरोपी को मिलता है, इस देश की बेटियों के विरुद्ध, तो इस मंच से हमारे प्रधान मंतरी से बहुत ही चंद कुछ सवाल है, हमारा पहला सवाल तो वही है जो ये की बेटी कहा, उन खिलारियों के मामले पर जिन के साथ उन्होंने फोटो खिचवाने में मिनिट भर भी देरी नहीं करी, प्रधान मंतरी इस पर मौन क्यों है, प्रधान मंतरी अपने चहेते सांसद ब्रजभूशन सिंग को पार्टी से कब निकाल फेकेंगे, ये सवाल और अंत में मोधी जी आपकी सरकार ब्रजभूशन सिंग को संगरक्षन देना कब बंद करेगी, विकोज यहाँ पर वस्तुत हस्तिती ये है कि यहाँ पर देश का विपक्ष आपसे सवाल नहीं पूछ रहा है, आपका टेस्ट, आपका परीक्षन इस समय देश की बेटिया करना चाहती है, क्या नेतिकता है जरासी भी आप में और आप क्या कीजिएगा?